Hello friends, welcome back to career setting. और आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही important career option, innovative career option के बारे में आपसे बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों बात करते हैं career in political consultancy. Exactly होता क्या है, कैसे किया जाता है, सब कुछ वन बाय वन बात करेंगे। uh, पहली बात तो political consultancy ये काफ़ी uh, नया एक इनोवेटिव करियर ऑप्शन बन के सामने आया है और आप खुद का भी एक इसमें स्टार्टअप बहुत कम पैसों में आप आपका स्टार्टअप भी खोल सकते हो। वन बाय वन सारी बातें करेंगे। तो दोस्तों मैं हूं Kabir Bhupeshraj फिर से आपके साथ, और आज हम लोग बात करने वाले हैं career in political consultancy इस करियर ऑप्शंस के बारे में। अब जानते हैं एग्जैक्टली होता क्या है। political consultancy ये जो फील्ड है बहुत इनोवेटिव टाइप की फील्ड है। प्रशांत किशोर जी ने इसे बहुत पॉपुलर किया है इंडिया में, अगर आपको पता होगा तो 2014 में उन्होंने जो स्ट्रेटेजी डेवलप की थी बीजेपी के लिए और बाद में अलग-अलग पार्टीज़ के साथ उन्होंने मिलके उनकी political स्ट्रेटेजीज डेवलप की थी। सेम चीज़ आपको करनी होती है इस फील्ड में। अब इसके लिए होता क्या है वो आपको बता दूँ। पहली बात तो इसमें एजुकेशन कौन सा होना चाहिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका एजुकेशन politicalscience बैकग्राउंड से होना चाहिए या आपका एजुकेशन किसी आईटी या डिजिटल मार्केटिंग में होना चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर आपका politicalscience या सोशल साइंस से अगर बैकग्राउंड है और आपको उसके साथ साथ आईटी का अगर नॉलेज है, मार्केटिंग का अलग अगर नॉलेज है, तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन जाता है। या फिर आपका अगर एमबीए इन मार्केटिंग है प्लस अगर आप थोड़ा बहुत सोशल साइंसेस के बारे में जा, जानते हो, politics में इंटरेस्ट लेते हो, ग्रास रूट politics का आपको अगर पता है, तो ये करियर ऑप्शन आपके लिए बहुत सही साबित होगा। अदरवाइज़ कोई भी, चाहे इंजीनियरिंग हो, किसी भी फील्ड से इंसान इसमें आ सकता है, अपना करियर कर सकता है। इसके लिए कोई क्राइटेरिया है क्या? कोई क्राइटेरिया नहीं है, आपका इंटरेस्ट उस फील्ड में होना चाहिए। अब अगर जॉब और अपना खुद का स्टार्टअप, ऐसी दो चीज़ें होती है। अगर आप जॉब कर रहे हो तो political consultancy के अलग-अलग जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आपको जॉब मिल सकती है। हो सकता है कि वहाँ पे politicalscience के बच्चों को ज़्यादा प्रेफर किया किया जाता हो, जहाँ पे आपको सर्वे करना है, या फिर अगर आपको कुछ क्रिएटिव्स वगैरह बनाने हैं, वीडियोग्राफी बनानी है, तो उसमें आपका मास media का या फिर वीडियो मेकिंग में आपका कुछ अगर एजुकेशन है तो वो प्रेफर किया जाएगा। या फिर अगर सोशल media के थ्रू मार्केटिंग करनी है तो सोशल media में जो आपका नॉलेज है, जो स्किल है, उसको प्रेफर किया जाएगा। तो ये अलग-अलग क्राइटेरिया सेट होते हैं। अगर जॉब देख रहे हो तो जॉब में उनको क्या चाहिए, एक अलग-अलग स्किल के बच्चे चाहिए होते हैं, तो दैट कैन बी डन. आपको अगर खुद का कुछ स्टार्ट करना है इसमें और इजी है, कोई बड़ी बात नहीं है, uh, तो यहाँ पे होगा कि आपको ये अलग-अलग क्राइटेरिया के जो लोग हैं, अलग-अलग स्किल के जो लोग हैं, उनको साथ में लाना पड़ेगा। प्लस आपको बेसिक नॉलेज सारी छोटी-छोटी चीज़ों का चाहिए। अ, इसको बनाते कैसे है, political consultancy खड़ी कैसे करते हैं, उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे तो आपको आइडिया आ जाएगा। मैं खुद एक political consultancy हमारी थी राजनीति प्लस करके, and we had taken a big projects also under that Rajniti plus. तो हमें इसका एग्जैक्टली क्या काम कर, करते हैं, इसका बेसिकली uh, कैसे इसको किया जाता है हैंडल, इसका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हमें आया है, तो वही मैं स्ट्रेटजीज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। पहली बात तो आपको इसमें करना क्या होता है वो समझ लेते हैं। जब election आने वाला है, usually prior to one year before election, एक, एक साल पहले election के आपको अलग-अलग कैंडिडेट से मिलना होता है और उन्हें आपको आपका जो मॉडल है जो आप करने वाले हो वहाँ पे इम्प्लीमेंट, तो वो आपको पिच करना होता है। इसमें क्या-क्या आ जाएगा, इसमें फिर इमेज बिल्डिंग आ जाएगी, कॉम्पिटिटर एनालिसिस आएगा, कैंडिडेट एनालिसिस आ जाएगा, उसमें सर्वे आप करवाओगे। उसके बाद फिर इमेज सर्वे एक बार करने के बाद जहाँ पे पेन पॉइंट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप काम करने वाले हो वहाँ के क्या पेन पॉइंट्स है ये आपको समझना होगा, और फिर वो पेन पॉइंट्स के ऊपर से स्ट्रेटेजी बिल्ड करनी पड़ेगी जिस स्ट्रेटेजी के थ्रू आप आपके कैंडिडेट की मार्केटिंग करोगे। तो ये सारा बेसिक नॉलेज आप जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के कैंडिडेट को पहले पिच करने जाओगे उसका आइडिया आपको चाहिए, तब जाके वो आपको टाइम देंगे कि आपकी वो बात सुने, आप किस तरह का काम वहाँ पे करना चाहते हो उसकी बात सुने। अब ये अगर होने के बाद नेक्स्ट थिंग आती है कि आपको उनको बताना पड़ेगा कि किस तरह से ये आप करने वाले हो, पहले दो महीने में क्या करने वाले हो, दूसरे दो महीने में क्या करने वाले हो, तो पूरा वॉर रूम सेटअप तक की बात होती है। वॉर रूम मतलब क्या हो जाएगा कि आप जब election का फाइनल पॉइंट आता है तो वहाँ पे जो लिस्ट बनती है आपके बूथ के ऊपर जो लोग होते हैं हमारे, तो ये सारे लोगों का एक लिस्ट होती है, उनसे कांटेक्ट करना होता है कि कितने लोग आए हैं, कितने लोगों ने वोटिंग किया है, किस तरह का अभी मिजाज चल रहा है, रुझान चल रहा है, तो ये सारा इसमें आपको काम करना पड़ता है। बहुत ज़्यादा इन डिटेल है, लेकिन अगर आपको ये वीडियो अगर समझ में आता है, पसंद आता है, तो उसके हिसाब से हम नेक्स्ट वीडियो इस पर और इन डिटेल भी बना सकते हैं। तो ये सारा काम आपका होता है, मतलब आप इमेज बिल्डिंग से लेके वॉर रूम सेटअप तक का काम करते हो एक कैंडिडेट का, फिर उनका पूरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, उनका ब्रांडिंग स्ट्रेटेजी, उनका political कैंपेन कैसे चलेगा, कौन से गांव में, कौन सी जगह पे कौन से इशू उठाए जाएंगे, ये आपके सर्वे के थ्रू आप उनको बता देते हो और इस तरह से काम किया जाता है। लगभग एक साल पहले से अगर आप काम स्टार्ट करते हो तो बेहतरीन होता है कैंडिडेट के लिए भी और आपके लिए। अब इसमें कितना चार्ज करना होता है, कितना चार्ज कर सकते हो, कितना चार्ज कर सकते हो उसका कोई लिमिट नहीं है। जितना बड़ा कैंडिडेट उतना बड़ा आप काम करोगे और उतना बड़ा चार्ज करोगे। बट यूजुअली इसमें अगर एक साल का आप ले रहे हो तो लगभग मिनिमम पंद्रह से बीस लाख तक का चार्ज होता है और वहाँ से ये वन सी आर तक भी जा सकता है। एक कैंडिडेट अगर एमपी लेवल का कैंडिडेट है तो आपको वन सी आर तक भी दे सकता है, और अगर एमएलए लेवल का कैंडिडेट है तो बीस लाख एक साल का काम का होता है। उस कैंडिडेट के लिए आप एक टीम डेवलप करोगे और उनके साथ काम करोगे।
जैसे दो चार अगर आप ले लेते हो, कैंडिडेट का काम लेते हो, क्लाइंट लेते हो, तो चार पाँच क्लाइंट के लिए आपका जो कॉस्ट है, जो बार बार जो रिपीटेटिव कॉस्ट है वो कम हो जाता है। तो इसमें आप पंद्रह लाख तक भी जा सकते हो। तो एनुअल एक साल, election के एक साल के पहले आप वन सी आर का रेवेन्यू आराम से जनरेट कर सकते हो इस फील्ड में, political consultancy के फील्ड में। अब आपको बेसिकली एक तो हो गया, आपको सर्वे वहाँ पे करना पड़ेगा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, सर्वे के ऊपर पेन पॉइंट निकालने पड़ेंगे। पेन पॉइंट निकालने के बाद आपका नेक्स्ट काम रहेगा कि उसके ऊपर स्ट्रेटेजी डेवलप करोगे। स्ट्रेटेजी डेवलप करने के बाद कंसल्ट करोगे आप जो भी कैंडिडेट होगा जो election में खड़ा रहने वाला है उनके साथ कि हमें ये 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 अप्रोच अपनाना पड़ेगा। इसमें बहुत ज़्यादा इन डिटेल काम किया जाता है, कास्ट बेस्ड एनालिसिस होता है, कैटेगरी बेस्ड एनालिसिस होता है, इशू बेस्ड एनालिसिस होता है, उसके हिसाब से स्ट्रेटेजी डेवलप होती है। स्ट्रेटेजी डेवलप करने के बाद फिर कंसल्ट करेंगे, कंसल्ट करने के बाद ऐसे उनका अप्रूवल आ जाता है तो उन्हें भी वो हमें बताना पड़ता है कि आप ये ये काम कीजिए और हमें भी बैकएंड में वो सारा काम करना पड़ता है। क्योंकि आप जानते हो मेजोरिटी ऑफ द कैंडिडेट जो इंडिया में आज की हालत है, we don't see majority of the candidate वो आर लिटरेट इनफ, ज़्यादा लिटरेसी इनकी होती नहीं है, एजुकेटेड ज़्यादा होते नहीं है, इनको ज़्यादा नॉलेज होता नहीं है कैसे इमेज बिल्डिंग करनी है, कैसे स्ट्रेटेजी डेवलप करनी है, ये अपने ही काम में बिजी होते हैं। तो ये सारा आपको अपने कंधों पे लेना पड़ेगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी होती है ये, बट यस एक बार अगर आपको आइडिया आ जाए क्या करना है क्या नहीं करना है तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। इसके साथ साथ उनका पूरा का पूरा पीआर भी आपको संभालना पड़ेगा। न्यूज़पेपर में किस तरह की न्यूज़ आनी चाहिए, किस तरह की न्यूज़ आप दोगे, ये सारा काम आपको करना पड़ता है। With also being in touch with the election election commission के जो भी गाइडलाइंस है, जो भी रूल्स है, वो आपको इन्हें टाइम टू टाइम बताने पड़ते हैं। तो हाँ, अभी थोड़ा सा लग रहा होगा आपको, लेकिन अगर एक दो तीन महीने अगर आप इस पर थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए तो ईजी हो जाएगा। अब स्टार्ट कैसे करें, अब मैं आपको वो भी स्ट्रैटेजी बता देता हूँ। अगर आपके यहाँ पे कोई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के election आते हैं या छोटे मोटे कोई election आते हैं, पहले आप स्टार्ट करने के लिए फ्री में किसी भी एक बंदे का जो भी काम है फ्री या बहुत सस्ते में दीजिए, या तो उन्हें बोलिए कि सिर्फ सोशल मीडिया का कॉस्ट आप संभालिए, बाकी सब हम करेंगे। यहाँ से आपका सीखना हो जाएगा। नए बच्चे जो है उनको रिक्रूट कीजिए, थोड़ा सा सर्वे वर्वे का सीख लीजिए, अगर जहाँ पे नहीं आता है वो काम आप आउटसोर्स भी कर सकते हो। और इसके बाद जैसे आपका एक दो तीन महीने हो जाएगा, इसमें आपको बेसिक आइडिया आ जाएगी, then you can go for a bigger project. तो आपको फ्री में भी काम करना पड़ सकता है, डोंट शाई फॉर दैट, क्योंकि ऐसा अल्टीमेटली आपका जितना बड़ा एक्सपीरियंस रहेगा उतना अच्छा आप काम कर पाओगे, then that will make you satisfied. Otherwise सिर्फ पैसा लेना ही यह गोल नहीं होना चाहिए। Of course you can earn lot of money in this field, but you should also give quite a good result to your whatever client you are having. तो उनको जितना अच्छा रिजल्ट दोगे उतना अच्छा आपका रिकरिंग इनकम भी स्टार्ट होगा। तो ये था political consultancy के बारे में। बहुत इसमें चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, लेकिन आपको बता दूँ हर चीज़ का स्टार्ट एक फर्स्ट स्टेप से ही होता है। If you guys are interested you can go for, and this is a big opportunity for specially students coming from social sciences background. जिनको सोशल साइंसेस का बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा इसमें कर सकते हैं। When we started our political consultancy, हमें ज़्यादा इसका बेसिक नॉलेज नहीं था, but then we learn learn and whatever skill we required we adopted that and that became our USP. तो हम बहुत सारे लोग तब उस टाइम पे uh, इस political consultancy में काम कर रहे थे, लेकिन सोशल साइंसेस से या सोशल साइंस के अप्रोच रखने वाले कोई नहीं थे। सारे डिजिटल मार्केटिंग फर्म्स थी, उनको सिर्फ मार्केटिंग ही सोशल मीडिया पे करते आती थी। And the key difference that we had was कि हम politicalscience बैकग्राउंड से थे, जिसने हमें अपर हैंड दिया और वो हमारा यूएसपी बना सारे के सारे in compare to all other digital marketing agency existing during the time of election. तो वैसा आपका ये एक ज़्यादा प्लस पॉइंट बन सकता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके अंदर और आप इन डिटेल में कुछ इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो मुझे बताइए, उस तरफ से हम लोग कोई कुछ इस पर डेवलप कर सकेंगे। बट हाँ, ये एक ऐसी इनोवेटिव फील्ड है और इसका बहुत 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 ज़्यादा डिमांड बढ़ने वाला है, क्योंकि आने वाले election में professional agency election campaign management का काम करने वाली है। अभी पार्टी ने सारी अडॉप्ट कर लिया। आप देखो, अगर बड़ी-बड़ी पार्टी जो भी हो, बीजेपी हो, जो भी पार्टी हो, उनके प्रोफेशनल अब election मैनेजमेंट कंपनीज होती है जो इनका काम करती है, जैसे इवेंट मैनेजमेंट होता है वैसे ही इसका काम किया जाता है। तो सेम कैंपेन के लेवल पे अभी लोकल लेवल के कैंपेन के लेवल में भी सेम होने वाला है। और इंडिया की डेमोक्रेसी देखते हुए यहाँ पे आपको कमी नहीं रहेगी कैंडिडेट की। एक सीट के लिए लगभग 5 से 10 लोग खड़े रहते हैं, जिसमें 3 तो एक अच्छे खासे कंपटीशन में होते हैं। तो एक जगह पे अगर आपको 3 कैंडिडेट मिलते हैं, मतलब ऑफकोर्स वो सारे 3 आप एक ही अपोजिट हो गए ईच अदर, तो तीनों का काम आपके पास नहीं आएगा। But I hope you understand what I am trying to say कि अगर यहाँ पे इतना सारा आपको चांसेस, अगर पहला नहीं मिल रहा तो दूसरा मिल जाएगा, दूसरा नहीं तो तीसरा मिल जाएगा। Somebody, somebody will give you chance, क्योंकि नई स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट उन्हें भी करना है, आपको भी करना है, राइट। और यहाँ पे बहुत बड़ा चांस है, अगर अभी आप काम स्टार्ट करते हो तो आने वाले election के टाइम पे बहुत बड़ा बूम में आने वाला है और आपके लिए भी आसान हो जाएगा। You can be the next Prashant Kishor और the company like Prashant Kishor. So yeah, Uh, with that, uh, I finish this video. If any question you have, any doubt you have in mind, just write down in the comment box. Uh, अगर आप चाहते हो कि इसके ऊपर और इन डिटेल वीडियो सीरीज अगर निकाले तो वो भी हो सकता है, but I need that kind of you know commitment from your side that you are willing to have that one. Uh, thank you very much for always uh, encouraging and supporting, and wish you um, happy new year for 2021, and I wish all of you to have a bright career and bright future in 2021 as well.